आज हमारा चर्चा का विषय है पृथ्वी पर जीवन। जीवन का तात्पर्य जो है विभिन्न प्रकार के जैव जगत से है। बच्चों, हमने इसके पहले पृथ्वी का अध्ययन किया था स्थलमंडल के रूप में, जलमंडल के रूप में और वायुमंडल के रूप में। इनका अध्ययन क्यों आवश्यक है? क्योंकि इनका प्रत्यक्ष संबंध जैव जगत से होता है। जैव जगत का तात्पर्य है पृथ्वी पर विभिन्न प्रकार के जीव जंतु और वनस्पतियाँ पाई जाती हैं। यही जीव जंतु और वनस्पति मिल करके जैव मंडल या जैव जगत का निर्माण करते हैं और इसी के माध्यम से पृथ्वी पर जो पारिस्थितिकी संतुलन की प्रक्रिया है, वह पूरी होती है। हमारा पर्यावरण पर्यावरण क्या है? हमारे चारों ओर जो कुछ है, वह हमारा पर्यावरण है। और इसी पर्यावरण में जहाँ पर स्थल, जल और वायुमंडल से जब हमारा संबंध होता है, यानी जैव मंडल से संबंध होता है, तब एक पर्यावरणीय प्रक्रम पूरा होता है। और इस प्रक्रम में जैव का महत्व सर्वाधिक है, क्योंकि जहाँ पर भौतिक पर्यावरण, तापमान, मिट्टी, आर्द्रता आदि से प्रभावित हो रहा है, वहीं मानवीय पर्यावरण इन सब का उपभोग करते हुए अपने आप को इस पृथ्वी पर समायोजित करता है। बहुत से जीव ऐसे होते हैं जो स्थलों पर पाए जाते हैं। विश्व के अधिकांश जीव स्थलों पर पाए जाते हैं, किंतु कुछ जीव ऐसे होते हैं जो जल में मिलते हैं, कुछ जीव ऐसे होते हैं जो वायुमंडल में मिलते हैं लेकिन कुछ जीव ऐसे भी होते हैं जो स्थल और जल या स्थल और वायु या वायुमंडल और जलमंडल में भी निरंतर चलते रहते हैं। तो इस प्रकार से हमारे पर्यावरण में जीवों का महत्व बहुत अधिक है। यदि जीव है तो पर्यावरण बनता है, पारिस्थितिकी संतुलन की प्रक्रिया होती है। लेकिन यदि जीव नहीं है तो इन सब का अध्ययन अनावश्यक हो जाता है। इसी संदर्भ में आज हम सबसे पहले देखेंगे पारिस्थितिकी क्या है। पारिस्थितिकी शब्द जो है यह हमारे पर्यावरण से जुड़ी हुई है। तात्पर्य यह कि हमारे आसपास जो भी पर्यावरण है उस पर्यावरण के साथ हम समायोजन करने का प्रयास करते हैं। हमसे तात्पर्य यहाँ पर जैव जगत से है। पारिस्थितिकी में पर्यावरण के साथ जैव जगत का समायोजन होता है। ये जो जैव जगत जिन्हें हम कहते हैं ये दो प्रकार के होते हैं। एक स्थलीय जैव जगत, दूसरा जलीय जैव जगत। स्थलीय टेरेस्ट्रियल जैव जगत जो है इन्हें हम बायोम के नाम से भी जानते हैं, जबकि जो जलीय जैव जगत है ये जैव जगत जल के विभिन्न क्षेत्रों में पाए जाते हैं। ये दोनों ही जैव जगत के जो तत्व हैं ये सभी तत्व वर्षा, तापमान, आर्द्रता और मिट्टी से पूरी तरीके से प्रभावित होते हैं। जैसा बताया इन्हें बायोम कहते हैं। ये बायोम स्थलों में मुख्य रूप से चार प्रकार के होते हैं। वन बायोम, घास बायोम, मरुस्थलीय बायोम और टुंड्रा प्रदेशीय बायोम। वर्तमान में एक पर्वतीय बायोम का भी उल्लेख अब किया जाने लगा है। दूसरा जो जलीय या एक्वेटिक पारिस्थितिकी होती है, इसके अंतर्गत महासागरीय पारिस्थितिकी, ज्वार नदमुख के क्षेत्र में पाई जाने वाली पारिस्थितिकी, प्रवाल भित्ति की पारिस्थितिकियाँ, इसी प्रकार से स्वच्छ जल में पाए जाने वाले अर्थात स्थलीय भागों में पाए जाने वाले जो जल है, जिसमें झील, तालाब और नदियाँ आती है। कहीं-कहीं पर कच्छ या दलदल की पारिस्थितिकियाँ भी इसमें सम्मिलित की जाती है। तो इस प्रकार से जो पारिस्थितिकी है, इनके दो प्रमुख प्रकार, एक स्थलीय और दूसरा जलीय पारिस्थितिकी। ये पारिस्थितिकियाँ किस प्रकार से कार्य करती हैं, इनकी कार्य प्रणाली को देखेंगे तो पारिस्थितिकी में जैविक पारिस्थितिकी का जो जैविक और अजैविक दो तत्व इसमें होते हैं। जैविक तत्व क्या है? जैविक तत्व में उत्पादक, उपभोक्ता होते हैं। उपभोक्ता में तीन प्रकार के उपभोक्ता होते हैं, प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता और तृतीयक उपभोक्ता। इसके बाद अपघटक होते हैं। ये अपघटक जो अंतिम अवस्था होती है। अजैविक पारिस्थितिकी के अंतर्गत तापमान, वर्षा, सूर्य का प्रभाव या सूर्य की किरणें, आर्द्रता, मिट्टी, विभिन्न प्रकार के खनिज तत्व, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाश, मैग्नीशियम आदि। कई प्रकार का वायुमंडल में पाई जाने वाली हवाएँ जो मिट्टी में आकर के मिल जाती है, इनका संचरण होता है और ये भी हमारे जीवन को प्रभावित करती है। तो इस प्रकार के जो अजैविक तत्व है, ये दोनों मिलकर के, जैविक और अजैविक, ये सब मिलकर के अपना कार्य सुचारू रूप से संपन्न करते हैं। अब इसमें जैसे हम जैविक तत्वों को देखेंगे तो इसमें सबसे पहला होता है उत्पादक। उत्पादक क्या होता है? प्रकाश संश्लेषण, फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया के माध्यम से सूर्य से ऊर्जा प्राप्त कर जो छोटे-छोटे हरे पौधे होते हैं, ये भोजन बनाने की प्रक्रिया करते हैं। इसे हम प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया कहते हैं।
प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से जो हरे पौधे हैं ये भोजन बनाते हैं, फिर इस पे उपभोक्ता, जिसमें प्राथमिक उपभोक्ता जैसे हिरण, बकरी, चूहे आदि, ये जो उपभोक्ता है ये इन पदार्थों को खाते हैं। और इन पदार्थों को खाने के बाद कौन से पदार्थ? जो उत्पादक ने तैयार किया है, प्रकृति ने जिसको घास फूस या वनस्पतियों के रूप में विकसित किया है, इन्हें ये प्राथमिक उपभोक्ता खाते हैं। प्राथमिक उपभोक्ता के बाद द्वितीयक उपभोक्ता जो होते हैं ये प्राथमिक उपभोक्ता पर निर्भर होते हैं। द्वितीयक उपभोक्ता कौन से होते हैं? जैसे सांप, बाघ, शेर, ये सभी द्वितीयक उपभोक्ता है जो प्राथमिक उपभोक्ता पर निर्भर होते हैं। कुछ उपभोक्ता ऐसे भी होते हैं जो मांसाहारी जीवों का ही भोजन के रूप में ग्रहण इन्हें करते हैं, जिसमें बाज है या नेवला है, ये चरम मांसाहारी जीव कहलाते हैं। मानव भी इसी प्रकार की श्रृंखला में आता है जो कि सर्वहारी जीव कहलाता है। तो इस प्रकार से प्राथमिक, द्वितीयक और द्वितीयक को खाने वाला तृतीयक उपभोक्ता होता है। जब ये प्राथमिक उपभोक्ता या उत्पादक या द्वितीयक उपभोक्ता या तृतीयक उपभोक्ता, जब ये मरण की स्थिति में आते हैं या मृत होते हैं, तब इन्हें अपघटक, इनकी अपघटक की परिस्थितियां विकसित होती हैं। जो उत्पादक, प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक या तृतीयक उपभोक्ता होते हैं, जब ये मृत होते हैं तो ये अपघटक बन जाते हैं। अपघटक का तात्पर्य है कि या तो ये मिट्टी में स्वयं मिल जाते हैं या फिर कुछ ऐसे जानवर होते हैं या कुछ ऐसे पक्षी होते हैं जो कि मृत जीवों पर निर्भर होते हैं, जैसे कि कौवा है, गिद्ध है आदि। या फिर इस मृत प्राणियों पर कुछ बैक्टीरिया, कुछ फंगाई विकसित होते हैं और इनके कारण इन पदार्थों का डिकम्पोजिशन या अपघटन होता है, विघटन होता है और ये पुनः मिट्टी में मिल जाते हैं। तो इस प्रकार से एक चक्र संपन्न होता है। मिट्टी से फिर से उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक की ये प्रक्रिया प्रारंभ होती है। तो ये इस प्रकार से एक पारिस्थितिकी कार्य प्रणाली संपन्न होती है। इस कार्य प्रणाली को हम खाद्य श्रृंखला भी कहते हैं। ये खाद्य श्रृंखलाएँ उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक के माध्यम से संपन्न होती है। ये जो खाद्य श्रृंखला है, जैसे कि एक छोटा सा पौधा है और पौधे पर एक छोटा सा कीड़ा लग जाता है। इस कीड़े को एक मेंढक खा लेता है, मेंढक को सांप खा लेता है और इस प्रकार से जब सांप मृत होता है या सांप को नेवला खा लेता है और नेवला जब मृत होता है तो इसमें कुछ बैक्टीरिया, कुछ फंगाई लग जाते हैं और इस प्रकार से ये पुनः मिट्टी में मिल जाता है। तो ये जो संपूर्ण प्रक्रिया होती है इसको हम खाद्य श्रृंखला के नाम से जानते हैं। ये जो खाद्य श्रृंखला की परिस्थितियां हैं, ये परिस्थितियां भी दो रूपों में देखने को मिलती हैं। एक कहलाती है चराई और दूसरी कहलाती है अपरद। चराई क्या है? पौधों पर कुछ जीव निर्भर करते हैं और इन पर मांसाहारी जीव निर्भर करते हैं। ये सभी जो जीव होते हैं ये श्वसन, उत्सर्जन और विघटन की प्रक्रिया में सहयोग देते हैं। प्रारंभिक अवस्था से श्वसन की प्रक्रिया होती है और उसके बाद इनका उत्सर्जन होता है और अंत में विघटन हो जाता है। तो ये चराई की प्रक्रिया होती है। लेकिन अपरद में चराई से लेकर के मृत पदार्थ तक की जो प्रक्रिया आती है, इन्हें हम इसमें सम्मिलित करते हैं। तो ये तो एक कार्य प्रणाली, इकोसिस्टम क्या है, ये इस प्रकार से संपन्न होता है। इसके बाद आगे हम देखेंगे बायोम के प्रकार। बच्चों, अभी मैंने आपको बताया था कि बायोम क्या है, जो स्थलीय जीव जंतु और वनस्पति का सहयोग होता है, इसे हम बायोम कहते हैं। ये बायोम मुख्य रूप से चार प्रकार के होते हैं। वन बायोम, घास बायोम, मरुस्थलीय बायोम और टुंड्रा बायोम। वन बायोम क्या है बच्चों? इसके पहले हमने पढ़ा था कि कई प्रकार के वन पृथ्वी पर पाए जाते हैं। आइए हम इन वनों को एक बार फिर से देखें और यही बायोम की परिस्थिति यहाँ पर हम समझ सकते हैं। तो वनों में सबसे पहला है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। बच्चों, यहाँ पर आप देख रहे हैं भूमध्य रेखा पृथ्वी के बीचों बीच में, यहाँ पर वर्ष भर ऊंचा तापमान होता है और अधिक वर्षा होती, प्रतिदिन वर्षा होती है। ये जो क्षेत्र है इसमें शून्य अंश से दस अंश उत्तरी एवं दक्षिणी अक्षांश के बीच में यह पाया जाता है। यहाँ पर जो तापमान होता है 20 से 25 अंश तापमान होता है और वर्षा प्रत्येक ऋतु में लगभग 100 सेंटीमीटर या उससे भी अधिक पाई जाती है, क्योंकि वर्ष भर इस क्षेत्र में वर्षा होती है। यहाँ की भूमि में जो मिट्टी है इसमें अम्लीय तत्वों की कमी पाई जाती है, लेकिन अत्यधिक वर्षा और अत्यधिक तापमान के कारण इस क्षेत्र में बहुत ऊंचे ऊंचे वन वृक्षों के रूप में देखने को मिलते हैं। ये बहुत बड़े-बड़े वृक्ष होते हैं। सामान्य रूप से इनकी जो ऊंचाई होती है इन वृक्षों की 40 से 50 मीटर के लगभग पाई जाती है। ये वृक्ष नीचे से नीचे से इनका जो तना होता है, ये तना काफ़ी लंबा होता है और काफ़ी ऊंचाई से इनमें टहनियाँ प्रारंभ होती है। ऊपर में ये टहनियाँ बहुत अधिक पत्तों से युक्त काफ़ी घनी हो जाती है। इनका आकार छाते के समान दिखाई देता, ऊपर से काफ़ी चौड़ा था। ये चौड़ी पत्ती वाले सदाबहार वन होते हैं। विभिन्न प्रकार के वनों का सम्मिश्रण यहाँ देखने को मिलता है। ये काफ़ी घने होते हैं, जिसके कारण ज़मीन पर काफ़ी दलदल हो जाती है, क्योंकि सूर्य की किरणें यहाँ पर नहीं पहुँच पाती।
इन वनों में अनेक लताएँ भी विकसित हो जाती है। इन क्षेत्र में कई प्रकार के जीव जंतु छोटे छोटे, चूँकि आर्द्रता अधिक होती है, इसलिए छोटे छोटे कीट पतंगों से लेकर के बड़े बड़े जानवरों तक यहाँ पर कई प्रकार के जीव जंतुओं का विचरण इन वन क्षेत्रों में होता है। दूसरा जो वन है, इन्हें हम उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन कहते हैं। ये जो पर्णपाती वन है, इनका विस्तार 10 अंश अक्षांश से 25 अंश अक्षांश तक उत्तर और दक्षिण दोनों में ही देखने को मिलता है। उत्तर और दक्षिण का तात्पर्य उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध से है। यहाँ पर सामान्य रूप से तापमान 20 अंश से 25 अंश सेंटीग्रेड तक होता है और वर्षा जो होती है ये लगभग इस क्षेत्र में भी 100 सेंटीमीटर के आसपास होती है और कहीं-कहीं पर वर्षा जो है वह अधिक या कम होती रहती है। यह जो क्षेत्र है इसमें मुख्य रूप से यहाँ की जो मिट्टी है, मिट्टी में उर्वरता बहुत अधिक होती है। सभी प्रकार के उर्वरक या पोषक तत्व यहाँ पर पाए जाते हैं। इस क्षेत्र में पतझड़ वाले वन होते हैं क्योंकि वर्षा अपेक्षाकृत कम होती है और वर्षा एक निश्चित मौसम में होती है, जिसके कारण जो शुष्क क्षेत्र होता है यहाँ पर पतझड़ की स्थितियाँ देखने को मिलती हैं। यहाँ पर भी वृक्षों के बहुत अधिक वैरायटी होती है। विभिन्न प्रकार के वृक्ष यहाँ पर मिश्रित अवस्था में मिलते हैं। इन क्षेत्रों में पाए जाने वाले जो जीव जंतु है, इनमें भी कीट पतंग जो कि वर्षा काल में ज़्यादा विकसित हो जाती है, शेष काल में ये कीट पतंग देखने को नहीं मिलते। और स्तनधारी जीवों का विकास इस क्षेत्र में सर्वाधिक हुआ है। तीसरा जो वन का क्षेत्र है, यह वन शीत कटिबंधीय वन कहलाते हैं। शीत कटिबंधीय वनों के अंतर्गत यूरेशिया और अलास्का तथा कनाडा का क्षेत्र आता है। ये जो वन है यहाँ पर ग्रीष्मकाल बहुत छोटा और शीतकाल काफ़ी लंबा होता है। मिट्टी में अम्ल की अधिकता होती है, लेकिन मिट्टी की परतें बहुत ही पतली होती है। और यहाँ पर जो वृक्ष पाए जाते हैं ये सदाबहार कोणधारी वन पाए जाते हैं।
इसकी वृक्ष जो है यहाँ पर, ये वृक्ष काफ़ी ऊंचे होते हैं, लेकिन इनका, इनकी जो पत्तियाँ होती है झुकी होती है और पत्तियों का स्वरूप काफ़ी मोटा, तने काफ़ी मोटे होते हैं, जिस पर बर्फ़ का प्रभाव नहीं पड़ता। इस क्षेत्र में पाए जाने वाले जो जीव जंतु है, इनमें कठफोड़ा, भालू, चील, हिरण, कहीं-कहीं पर खरगोश, भेड़िया और चमगादड़ ये भी देखने को मिलते हैं। तो ये शीतकटिबंधीय वृक्ष हुए।